सन्यम जीवन में एक महत्वपूर्ण गुण है जो हमें अपने मन, विचार और क्रियाओं को नियंतरित करने में सक्षम बनाता है गौतम बुद्ध के संदेशों में सन्यम को एक महत्वपूर्ण आध्यात्मिक सिध्धांत माना गया है जो व्यक्ति को आंतरिक शांती, समरिध्धी और सत्य की प्राप्ती में मदद करता है इस लेख में हम सन्यम के महत्व को समझने का प्रयास करेंगे जिससे हमें अपने जीवन को संग्यानशीलता, संगठन और सफलता के दिशा में अग्रसर करने में मदद मिलेगी सन्यम का परिभाशा, सन्यम का शब्दिक अर्थ है नियंतरन या आत्म नियंतरन यह एक ऐसी शक्ती है जो हमें अपने विचारों, भावनाओं और क्रियाओं को नियंतरित करने में सक्षम बनाती है सन्यम न केवल आंतरिक शांती की प्राप्ती में मदद करता है, बल्कि यह जीवन को संचालित और संगठित रखने में भी सहायक होता है सन्यम का महत्व एक आत्मनियंतरण की प्राप्ती सन्यम के द्वारा हम अपने मन को नियंतरित कर सकते हैं और आत्मनियंतरण की प्राप्ती कर सकते हैं यह हमें अपने भ्रमों, अव्यवस्थित, विचारों और अनुप्युक्त क्रियाओं से बचाता है 2. उच्च उद्देशों की प्राप्ति सन्यम के माध्यम से हम अपने जीवन के उच्च उद्देशों की प्राप्ति में सफल हो सकते हैं यहा हमें लक्ष की दिशा में ध्यान केंदरित करने में मदद करता है और हमें अपने लक्ष की प्राप्ती के लिए संधर्ष करने में प्रेरित करता है तीन, उत्कृष्टता की प्राप्ती सन्यम उत्कृष्टता की प्राप्ती में हमें मदद करता है जब हम अपने मन को नियंत्रित करते हैं और उच्चस्तर के उद्देशों के लिए काम करते हैं तो हम अपनी क्षमताओं का पूरा प्रयोग कर सकते हैं 4. आत्मविकास, सन्यम आत्मविकास और स्वाध्याय का महत्वपून साधन है यह हमें अपनी क्षमताओं का परिचय करने, स्वीकार करने और विक्सित करने में मदद करता है 5. शान्ती और समरिध्धी, सन्यम के माध्यम से हम अपने आंतरिक शान्ती और समरिध्धी की प्राप्ती में सफल हो सकते हैं यह हमें स्थिर्था, संतुलन और संघर्ष के लिए सामर्थ्य प्रदान करता है सन्यम की शिक्षाए एक मन को नियंतरित करना, सन्यम के माध्यम से हम अपने मन को नियंतरित करने की क्षमता विक्सित कर सकते हैं इससे हम अपने विचारों को साफ कर सकते हैं और सकारात्मक्ता को बढ़ा सकते हैं दो, ध्यान की अभ्यास ध्यान एक महत्वपूर्ण तकनीक है जिससे हम अपने मन को शांत करके आंतरिक शांती प्राप्त कर सकते हैं ध्यान के माध्यम से हम अपने असली स्वरूप को अनुभव कर सकते हैं और आत्मा के गहरे सत्य को जान सकते हैं 3. साधना का अभ्यास साधना एक अन्य महत्वपूर्ण तकनीक है जिससे हम अपने जीवन के लक्षे की प्राप्ती में सफल हो सकते हैं साधना के माध्यम से हम अपने कर्तवियों का पालन कर सकते हैं और अपने उद्देशों की प्राप्ती के लिए संघर्ष कर सकते हैं 4. समय का प्रबंधन सन्यम के माध्यम से हम समय का प्रबंधन करने में सफल हो सकते हैं और अपने उद्देशों की प्राप्ती के लिए समय का सही इस्तिमाल कर सकते हैं इससे हम अपने जीवन को संदठित और सन्योजित रख सकते हैं सन्यम का साक्षातकार सन्यम का साक्षातकार हमें एक संतुलित, शांत और संतुष्ट जीवन की ओर ले जाता है यहां हमें अपने लक्षों की प्राप्ती में सफल होने में मदद करता है और हमें अपने जीवन की सार्थक्ता को समझने में सहायक होता है सन्यम के माध्यम से हम अपने जीवन को सम्वेदन्शी, संधर्ष पूर्ण और सफल बना सकते हैं समाप्ती इस लेख में हमने सन्यम के महत्व को समझने का प्रयास किया और उसके विभिन पहलूँ को विस्तार से विवेचित किया सन्यम एक ऐसा गुण है जो हमें अपने जीवन को सम्वेदन्शी, संगठित और सफल बनाने में मदद कर सकता है यह हमें आत्म नियंत्रण, आत्म विकास और आंतरिक शांती की प्राप्ती में मदद करता है इसलिए हमें सन्यम को अपने जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा मानना चाहिए और इसे अपने जीवन में शामिल करने का प्रयास करना चाहिए आत्म विकास और आंतरिक शामिल करता है